Pandit B. R. Deodhar. Pandit Vishnu Digambar के योग्य शिष्यों में प्रोफेसर B. R. Deodhar का नाम इस दृष्टि से प्रमुख आता है कि आपने संगीत के क्रियात्मक पक्ष को प्रबल रखते हुए शास्त्र पक्ष को भी सुदृढ़ बनाया। आपने प्रचलित अप्रचलित रागों की बहुत सी बंदिशें संकलित की। कुछ संगीतज्ञों ने शिष्य बनाकर चीजें देनी चाहिए तो भी आपने शिष्य बनकर निसंकोच प्राप्त किया। इसके अतिरिक्त सेवा, धन तथा आदान प्रदान द्वारा जिस प्रकार भी पुरानी बंदिशें प्राप्त हो सकी आपने प्राप्त की। उत्तर भारतीय संगीत के अतिरिक्त आपकी रुचि पाश्चात्य संगीत में भी रही है। आपने प्रोफेसर जी स्क्रिंजी की छत्र छाया में पाश्चात्य संगीत का अध्ययन किया। कंठ साधना पर आपने काफी खोज की है। भारत सरकार की सहायता से कंठ साधना का उच्च अध्ययन करने के लिए आप विदेश गए और लौटने पर इस विषय पर अनेक उपयोगी निबंध लिखे। इसके पूर्व सन 1932 में भी विदेश यात्रा कर चुके हैं। आपने इटली के फ्लोरेंस नगर में आयोजित संगीत सम्मेलन में भारतीय संगीत का प्रतिनिधित्व किया है और कई स्थानों पर भारतीय और पाश्चात्य संगीत का तुलनात्मक अध्ययन विषय पर सारगर्भित भाषण दिए हैं। कई वर्षों तक बंबई में स्कूल ऑफ इंडियन म्यूजिक के प्रधानाचार्य का कार्यभार संभालते रहे, जहां उन्होंने कुमार गंधर्व को संगीत की शिक्षा दी। लगभग 30 वर्षों तक बंबई से प्रकाशित संगीत कला विहार नामक पत्रिका का संपादन भी किया। कुछ दिनों तक बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के संगीत कला भारती का अध्यक्ष पद भी ग्रहण किया। उसके बाद आप मिरज में रह रहे थे। आपने राग बोध के 3 भागों की रचना भी की, जिनमें बहुत सी अच्छी बंदिशें संकलित हैं। आपका जन्म 1901 में मिरज में हुआ। आपको संगीत की प्रारंभिक शिक्षा अन्नाजी पंत से प्राप्त हुई। उसके बाद नीलकंठ बुआ तथा अंत में पंडित विष्णु पलुस्कर से संगीत शिक्षा प्राप्त की। आपका निधन 10 मार्च 1990 को हुआ।